Kung Fu Panda के लास्ट एपिसोड्स में हमने देखा था कि कैसे पो और उसके सारे साथियों को शिलोंग के लोगों ने मारने की कोशिश करी थी, लेकिन उसके बाद पो और उसके सारे पैंडास बच गए थे। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवेंथ की शुरुआत होती है, जहां पर हम पो और बाकी उसके चारों पैंडास को देखते हैं, जिनके सामने एक नया शहर था। उस शहर में जाने के लिए इन्हें किसी की जरूरत थी, तभी वहाँ पर एक बुल आता है और इन्हें अपने पीछे बिठा के कहीं दूर तक ले जाता है। इनके सामने एक क्लब भी था, जहाँ पर उन्हें इसी खबरी को ढूंढना था जो कि शिलोंग के लोगों को आगे की इन्फॉर्मेशन देने वाला था। अगर पो को शिलोंग के इरादों के बारे में जानना था तो इन सभी को खबरी को भी ढूंढ निकालना था। जिंग हमेशा के जैसे बहुत एक्साइटेड थी और पो की बात सुनने से पहले ही ये चारों इस क्लब के अंदर पहुंच जाते हैं, जहां पर सारे गुंडे बदमाश थे। यहाँ सीन कैसल में शिफ्ट होता है, जहाँ पर शाओ एक लेटर लिखती है और वो लेटर जनरल फैंग को मिल जाता है। उस लेटर में लिखा था कि शाओ इस महल को छोड़ के चली गई है और वो आज के बाद से क्वीन भी नहीं है, तो कोई भी उसे ढूंढने के लिए जंगल में तो बिल्कुल भी ना आए। तब फैंग को लगता है कि अगर ये बात पहले शिलोंग को पता चल गई तो शिलोंग इन लोगों की बारह बजा देगी। इसी कारण ये लोग शाओ को ढूंढने के लिए अकेले ही निकल पड़ते हैं, क्योंकि शाओ इस टाइम अपने कमरे के अंदर भी नहीं थी। सबको लग रहा था कि वो अपने कमरे के अंदर सो रही है। यहाँ दूसरी तरफ पो और चारों पैंडा उसी खबरी को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। इसी कारण इन लोगों की आपस में फाइट भी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि जिंग को लग रहा था कि कोई उसे घूर रहा है। यहाँ हम मिस्टर ली, मिस्टर पिंग और ग्रैनी को देखते हैं। जब मिस्टर ली को पता चला था कि पो जिंदा नहीं बचा तो वो इस बोट पे जितने भी शिलोंग के गार्ड्स थे उन सभी को मार पीट के नीचे गिरा देता है और उसके बाद में अपने बेटे का बदला लेने के लिए अकेले ही इस नाव को आगे की तरफ बढ़ाने लगता है, क्योंकि इन लोगों को भी पता चला था कि आगे एक वॉल्केनो सिटी है और उसके अंदर शिलोंग के गार्ड्स कुछ कर रहे हैं। यहाँ फैंग टोंग को उसी अजीब खबरी के बारे में पता चल जाता है, जो कि एक बहुत ही मोटा सा स्टिकी सा टर्टल था। और अब जब वो सच्चाई नहीं बता रहा था शिलोंग के प्लान के बारे में, तो पो और उसके पैंडा इस टर्टल को अपने साथ ही ले जाते हैं। यहाँ हम शाओ को देखते हैं, जिसे अब कैसल के अंदर और ज्यादा नहीं रहना था और न ही लोगों की रानी बनना था। शाओ को भी पता चला था कि पो और उसके सारे पैंडास मारे गए हैं। शाओ की दोस्ती फैंग टोंग से थी और इसी दुख के कारण वो अकेली ही जाती जा रही थी जंगल में, जहाँ उसे कुछ रैबिट्स ने मिलकर घेर लिया था। वो रैबिट्स शाओ के ऊपर अटैक करने ही वाले थे कि तभी यहाँ पर शिलोंग के गार्ड्स पहुंच जाते हैं, जो कि शाओ को वापस से कैसल में चलने के लिए कहते हैं। लेकिन शाओ मना कर देती है और कहती है कि मैं आज के बाद कभी नहीं जाऊंगी और मैं तुम लोगों की रानी नहीं हूँ, मैं अब अपने हिसाब से ही जीऊंगी। ये गार्ड जबरदस्ती शाओ को अपने साथ लेके जा रहे थे और तभी वहाँ पे जेड टस्क आ जाती है, जो कि इन गार्ड से बचाती हुई शाओ को अपने साथ ले जाती है। यहाँ पर पो और उसके पैंडास जब इस टर्टल से जबरदस्ती करते हैं तो ये टर्टल सब कुछ बकने लगता है कि कैसे शिलोंग ने एक अलग ही आइलैंड पे बहुत बड़ी प्लानिंग कर रखी है। वो काफी सारे लोहे के पत्थरों को एक दूसरे आइलैंड पे पहुंचा रही है। उन लोहे के पत्थरों को वो आखिर क्या कर रही है, इस बारे में इस टर्टल को कुछ भी नहीं पता था। लेकिन इन चारों पैंडास को कोई तो आइडिया था, क्योंकि इन्होंने पहले भी लोहे के पत्थर बोट पे और साथ ही साथ हॉट एयर बलून पे भी देखे थे। और इसी बारे में पता लगाने के लिए चारों पैंडास पो के साथ में उसी आइलैंड के लिए निकल पड़ते हैं। यहाँ जट्टस शाओ के साथ में थी। शाओ यहाँ पे इस जगह को देख के बताती है कि ये तो एक जिम के जैसे लग रहा है, जहाँ पर सारी की सारी लड़कियाँ ही होती है।
जेट टस्क के पूछने पे शाओ बताती है कि वो आज के बाद महल नहीं जाएगी, वहाँ पे उसकी कोई कदर नहीं करता और अब तो वो बिल्कुल अकेली हो गई है, उसे सबने धोखा दिया, उसके अच्छे दोस्त भी चले गए हैं, तो अब आखिर वो किसके लिए जिएगी। जेड टस्क यहाँ पे जब फैंगटोंग के बारे में सुनती है तो वो बताती है कि वो भी फैंगटोंग और पो के सारे साथियों को जानती है, उन्हीं लोगों ने जेड टस्क की जान बचाई थी। इसके बाद जेड टस्क अपनी स्टोरी सुनाती है कि काफी सालों पहले जब वो एक छोटी सी बच्ची हुआ करती थी और अकेली रहा करती थी तो उसे एक वल्चर ने सहारा दिया, यानी कि जिंडाओ ने उसे जीने का मकसद दिया, उसे कुंफू सिखाया और एक बहुत ही शानदार सोल्जर बनाया। रिटर्न के अंदर जेट टस्क ने भी जिंडाओ के लिए हर अच्छा और बुरा काम किया, हर समय उसके साथ रही। इसी के कारण जिंडाओ ने एक जेट टस्क यानी कि एक तरह के का वेपन दिया। जेट टस्क को लगता था कि जिंडाओ हमेशा उसे अपने साथ रखेगा, लेकिन जिंडाओ का जब काम पूरा हो गया तो उसने जेट टस्क को भी धोखा दे दिया। उसके बाद से जेट टस्क ने अकेला रहना सीख लिया। यहाँ मिस्टर ली, मिस्टर पिंग और ग्रैनी ये सभी लोग एक बोट पे सवार थे, जिनके साथ में वही हैन और साथ में दो बड़े बड़े पिग भी थे। इन लोगों के सामने एक बहुत बड़ा तूफान था और उसके बावजूद भी ये लोग एक आइलैंड पे पहुंच चुके थे। यहाँ जेट टस्क अपने साथ में शाओ को लेकर आती है और एक बड़े से माउंटेन से कूदने के लिए कहती है। तब शाओ मना करती है और इस बात से जेट टस्क शाओ को समझाती है कि तुम अपने डिसीजन खुद ले सकती हो, तुम्हें इसमें किसी की हेल्प लेने की जरूरत नहीं है। अगर तुम्हें कोई गलत इन्फ्लुएंस करे तो तुम उसकी बात मत माना करो और इस तरीके से तुम अपना पूरा राज्य संभाल सकती हो। ये बातें सुन के शाओ समझ जाती है कि उसे अब आगे जाके करना क्या है। जेट टस्क कहती है कि तुम ये मेरा टूथ ले जाओ और आज के बाद अगर तुम्हें कभी जरूरत पड़े तो अपने विंडो पे एक कैंडल जला देना, मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूंगी। यहाँ दूसरी तरफ पो और बाकी चारों पैंडास को एक बोट तक पहुँचना था, जहाँ पर पहले से ही काफी सारे गार्ड्स खड़े थे। उस बोट तक पहुँचने के लिए इन्हें किसी चीज की जरूरत थी और तभी वहाँ पे वही टर्टल भी पहुँच जाता है अपने गार्ड्स को लेकर। ये पैंडास टर्टल की ट्रॉली को नीचे गिरा के उसी में बैठते हुए काफी दूर तक स्लाइड करते हुए एक बड़ा सा जंप लगाते हैं और सीधा इसी बोट में बैठ जाते हैं। यहाँ मिस्टर ली और हैन आपस में बात करते हैं कि अब इन्हें आगे कहाँ के लिए बढ़ना है और तभी इन्हें एक मास्क दिखाई देता है जिससे कि वो हैन एक स्टोरी बताना शुरू करता है। यहाँ दूसरी तरफ शिलोंग भी जनरल को कहती है कि अगली बार अगर तुमने कोई काम को पूरा नहीं किया तो मैं तुम्हें रिप्लेस कर दूंगी, क्योंकि ये गार्ड शाओ को ढूंढ के नहीं लाए थे बल्कि शाओ खुद ही यहाँ पे पहुंच गई थी। इसी के साथ में पो जब अपने पैंडास के साथ जिस बोट पे था, इन्हें अपने पास में कई सारी बोट्स एक साथ में आती हुई दिखाई दे रही थी और सारी बोट उसी सिटी की पुलिस वालों की थी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है, जहां पर नुहाई को एक प्लान आता है। बाकी सारे गार्ड्स मिलके इस वाले बोट के ऊपर अटैक कर रहे थे, तो क्या हो अगर ये लोग मिलके इसी बोट को उड़ा दे। यहाँ पर अगली सुबह शाओ फिर से अपने महल में आती है और कहती है कि आज मुझे कुछ नया करना है। शिलोंग हमेशा से ही शाओ को कहती है कि आपको लड़कियों वाले काम करने चाहिए, डांस सीखना चाहिए, गाना सीखना चाहिए या फिर चलना सीखना चाहिए, लेकिन इस बार शाओ बदल चुकी थी। शाओ कहती है कि मुझे सबसे पहले खुद को बचाना सीखना चाहिए, उसके बाद ही मैं अपने सभी लोगों को बचा सकती हूँ, तो मुझे कुंफू सीखना है। शिलोंग पहले तो मना करती है, लेकिन उसके बाद कहती है कि हमारे जो जनरल हैं वो एक बहुत ही अच्छे सोल्जर हैं, वो आपको अच्छी तरीके से कुंफू सिखा सकते हैं। लेकिन साइड में जाने के बाद शिलोंग जनरल को यही कहती है कि कुछ भी हो जाए शाओ को तुम लड़ना सीखना नहीं सिखाओगे, उसे कुछ भी सिखाओ, टाइम वेस्ट करो, लेकिन कुंफू मत सिखाना।
यहाँ दूसरी तरफ नुहाई के प्लान के कारण अब वो खुद ही के ही बोट को ब्लास्ट कर देते हैं ताकि उनके पीछे जितने भी गार्ड्स आ रखे हैं वो वापस से चले जाएं और ये प्लान काम भी कर जाता है। यहाँ दूसरी तरफ हैन के पास एक मैप था और उसने वो मैप गलत देखना शुरू किया था। वो वॉल्केनो के पास पहुंचने की बजाय और ज्यादा दूर जाते जा रहे थे। इसी कारण मिस्टर ली और ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं और अब यहाँ पे बाई को चिन की स्टोरी बताना शुरू करता है। यही हैन काफी सालों पहले एक बूढ़ी योद्धा थी, वो सभी लोगों को मार के उनकी सोल को अपने पास रख लेती थी, लेकिन उसके बाद में एक योद्धा आया और एक ड्रैगन मास्टर ने उसे रूह की दुनिया में पहुंचा दिया, लेकिन फिर भी वो शैतानी चुड़ैल अभी भी यहीं घुमा करती है और सबकी रूह को ले जाती है और पीछे से सिर्फ छोड़ती है तो एक मास्क। ये स्टोरी सुनने के बाद तो यहाँ पर बैठे सभी डर जाते हैं और कहते हैं कि हम सब लोग साथ में ही रहेंगे, लेकिन तभी इन लोगों में से एक पे गायब हो जाता है क्योंकि वो अकेला बैठा था और बाकी सब एक साथ थे। और उसी टाइम मिस्टर हैन और मिस्टर पिंक की भी लड़ाई हो जाती है। पहले तो ग्रैनी ने रोक रही थी, लेकिन ग्रैनी जब साइड में थी तो वो भी गायब हो जाती है और उनके बदले में वहाँ सिर्फ एक छोटी सी डॉल मिलती है। यहाँ अब शाओ जनरल के साथ में कुंफू सीखना स्टार्ट करती है, लेकिन जनरल को तो ऑर्डर थे कि उसे शाओ को कुछ नहीं सिखाना, इसी कारण वो बस एक कॉम से शाओ का टाइम पास करवाने लगता है। शिलोंग को पहले ही पता था कि शाओ आज जरूर शहर के अंदर जाएगी, इसी कारण वो जनरल को कहती है कि शाओ के पीछे पीछे जाओ और उसके ऊपर आज तुम्हें अटैक करना है। यहाँ पो और चारों पैंडास को वो जगह मिल गई थी जहाँ पर लोहे के बड़े बड़े पत्थरों को पिघलाया जा रहा था। आखिर ये लोहे के पत्थर यहाँ पर क्यों लाए गए थे, ये पता लगाने के लिए पो यहाँ पर एक प्लानिंग बनाता है, लेकिन ये चारों पैंडास उसकी प्लानिंग सुनने से पहले ही एक बड़े से बॉक्स के अंदर बैठ जाते हैं ताकि वो इस दरवाजे से अंदर जा सके। यहाँ पर शाओ ने जो सीखा था उसका इस्तेमाल करने के लिए वो एक बार के अंदर पहुंच जाती है जहाँ पर पहले से ही काफी सारे गुंडे बदमाश थे, लेकिन यहाँ पर जनरल को जो ऑर्डर मिला था इसी कारण वो शाओ के ऊपर अटैक करता है और नाटक करता है कि वो शाओ से हारने वाला है। लेकिन तभी वहाँ पे जेटस्क आ जाती है जो कि जनरल को मार के शाओ को फिर से अपने साथ ले जाती है और महल में ले जाने के बाद कहती है कि आप ऐसे ही बाहर नहीं निकल सकती हैं, आप गलत चीजें सीख रही हैं, ऐसे आप किसी से भी नहीं बच सकती हैं, अगर आपको जरूरत होगी तो मैं हमेशा आपके आसपास ही रहूंगी और जो मैंने आपको वेपन दिया था उसे आपको अपने पास रखना चाहिए। यहाँ दूसरी तरफ अब मास्टर पो को बुरा लगने लगा था क्योंकि ये चारों पैंडा सब अपने हिसाब से ही प्लान बना लेते हैं और मास्टर पो को पूछते तक नहीं है। इसी के साथ में वो मास्टर पो को मास्टर समझने की बजाय अपना दोस्त समझने लगे थे। ये चारों पैंडास काफी अच्छा कुंफू सीख चुके थे और अब इन्हें मास्टर की जरूरत नहीं थी। यहाँ अब आखिर के अंदर मिस्टर ली, मिस्टर पिंग, एक पिग और हैनी बचे थे। एक एक करके ये लोग भी गायब होते जा रहे थे। मिस्टर पिंग जाने से पहले कहकर गए थे कि अगर वो चले गए तो उनके ठेले का ख्याल रखा जाए। मिस्टर ली बहुत ज्यादा डर जाते हैं क्योंकि अब पिंग भी गायब हो चुका था। हर चीज मिस्टर ली को डराने लगती है और तभी वो मिस्टर पिंग का ठेला लेके वहाँ से भागने लगता है। आगे जाने पे सारे जानवर उसे अपनी आंखों के सामने दिखते हैं जो कि अच्छे खासे बैठ के डिनर कर रहे थे। मिस्टर ली पहले तो डर गए थे, लेकिन बाद में उसी बूढ़ी औरत को कहते हैं कि तुम तो बहुत अच्छी हो जिसने यहाँ पे इतने सारा खाना रख रखा है हम लोगों के लिए। असल के अंदर तो ये सब कॉन्ग कर रहा था, कॉन्ग इनके पीछे पीछे ही था और सारी चीजें देख भी रहा था। यहाँ पर जब मास्टर पो और चारों पैंडास एक साथ बात कर रहे थे तो मास्टर पो उस जगह पे खड़े हो गए थे जहाँ पर उन्हें आराम से कोई देख सकता था और तभी वहाँ पे गार्ड्स उनके पीछे पीछे आने लगते हैं। यहाँ पर जिंग और बाकी पैंडास को एक बहुत बड़ी सी तलवार दिखाई देती है जिससे पता चलता है कि इसे चलाने वाला भी कोई बहुत ही बड़ा होगा। सारे गार्ड से बचने के लिए ये लोग एक कमरे के अंदर छुप जाते हैं। उस कमरे में जाने के बाद इन्हें काफी सारे बॉक्सेस दिखते हैं जिनके अंदर टेराकोटा योद्धा थे और तभी वो टेराकोटा योद्धा चमकने भी लगते हैं। इनको नहीं समझ में आता कि आखिर ये योद्धा क्यों चमक रहे हैं और तभी एक टेराकोटा योद्धा उस बॉक्स को तोड़ के बाहर निकल के आता है और इनके ऊपर अटैक करने वाला था और तभी ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या ये सारे योद्धा इन पैंडास के ऊपर अटैक कर देंगे या फिर ये पैंडास मिलके अपनी जान बचा लेंगे? ये तो गाइस हमें अगले एपिसोड्स में ही पता चलेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड्स में, तब तक के लिए टाटा।